आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं फ्रेंड्स कि आप लोग navodaya vidyalaya class 6 स्टूडेंट का एडमिट कार्ड को कैसे डाउनलोड करेंगे, स्टूडेंट का नाम के थ्रू या फिर रजिस्ट्रेशन नंबर के थ्रू। जब एडमिट कार्ड डाउनलोड करते हैं तो registration number, date of birth मांगता है, तो बहुत सारे स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन नंबर जैसे खो गया है, मिल नहीं रहा, तब किसी भी स्टूडेंट का एडमिट कार्ड को नाम और डेट ऑफ बर्थ के थ्रू भी डाउनलोड कर सकते हैं और रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ के थ्रू भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दो तरीका बताने वाला हूँ एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का, तो वीडियो को कंप्लीट देख लीजिएगा। बहुत चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप लोग अपना अपना मोबाइल का कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए, जैसे गूगल क्रोम ब्राउज़र हो गया। गूगल में आप लोग क्या लिख के सर्च करेंगे, ध्यान दीजिए, स्कॉलरशिप हेल्प डॉट इन। इस वेबसाइट में आप लोग को डायरेक्ट लिंक मिलेगा जो है एडमिट कार्ड रजिस्ट्रेशन नंबर से डाउनलोड करने का और नाम से भी डाउनलोड करने का। तो स्कॉलरशिप हेल्प डॉट इन लिख के गूगल में सर्च करेंगे तो फर्स्ट में एक वेबसाइट ओपन होगा। इस वेबसाइट को फर्स्ट वाला लिंक पे ही क्लिक करना है। इस वेबसाइट को आप लोग को ओपन करना पहले। इस वेबसाइट को ओपन करने के बाद यहाँ पर navodaya vidyalaya class 6 admit admit card download करने का लिंक मिलेगा। इसको ओपन करेंगे तो इस तरह इंटरफेस ओपन हो गया। अभी यहाँ पर आप लोग इसको पढ़ भी सकते हैं, हिंदी में जानकारी दिया गया है, या फिर इसको स्क्रॉल करेंगे स्क्रॉल करेंगे और एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का डायरेक्ट लिंक रहेगा, उस पर आना है। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का लिंक यहाँ पर है, देख लीजिए, JNVS admit card download करने का लिंक क्लास 6 स्टूडेंट का। तो JNVC admit card यहाँ पर क्लिक here में क्लिक करेंगे तो ध्यान दीजिए यहाँ पर ऑप्शन है रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ फिल करके एडमिट कार्ड चेक करने का। मतलब बहुत सारे स्टूडेंट का अगर रजिस्ट्रेशन नंबर है तो आप डायरेक्ट रजिस्ट्रेशन नंबर दीजिए, स्टूडेंट का डेट ऑफ बर्थ दीजिए और एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिए। अगर रजिस्ट्रेशन नंबर आपका खो गया है तो कैसे एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे वो भी बताएंगे, तो कंप्लीट देख लीजिए। जिसका रजिस्ट्रेशन नंबर है वो रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ स्टूडेंट का फिल करेंगे और 80 में से 80 माइनस थर्टी नाइन, अस्सी में से उनचालीस चला गया, जो सॉल्व यहाँ पर होगा आंसर उसको फिल करेंगे और साइन इन करेंगे। ठीक है, लिखेंगे और साइन इन करेंगे तो click here to download admit card का ऑप्शन आ गया। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं एडमिट कार्ड डाउनलोड हो गया। यहाँ पर मोबाइल से कर रहे हैं तो मोबाइल में भी एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। उसको ओपन करेंगे तो ये रहा स्टूडेंट का एडमिट कार्ड, देख सकते हैं। ठीक है, अभी आते हैं कि जिन स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है, जैसे बहुत सारे और रजिस्ट्रेशन नंबर खो गया है, भूल गए हैं, मिल नहीं रहा, तो भी कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। ध्यान दीजिए, सबसे पहले उसी वेबसाइट में आएंगे जो बताएं थे स्कॉलरशिप हेल्प डॉट इन, या फिर इस वेबसाइट का डायरेक्ट लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे दे दिए, वहाँ पर क्लिक करके आएंगे, या फिर आप हमारे व्हाट्सअप चैनल के साथ जुड़ जाइए, वहाँ पर सभी प्रकार का डायरेक्ट लिंक दे दिए, वीडियो का डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे दिए व्हाट्सअप चैनल का, हमारे व्हाट्सअप चैनल के साथ जुड़ जाइए, जहाँ पर डायरेक्ट लिंक इसका मिलेगा। यहाँ पर क्लिक करेंगे, इस प्रकार आ जाएंगे और एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का लिंक वाला में आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर मांग रहा है, तो रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है तो क्या करेंगे, फाइंड JNVST रजिस्ट्रेशन नंबर। जिन लोग का रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है, रजिस्ट्रेशन नंबर मिल नहीं रहा, खो गया, भूल गए, तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर ऑप्शन है फाइंड JNVST रजिस्ट्रेशन नंबर, यहाँ पर पहले क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं क्लिक है to find your registration number, यहाँ पर और एक बार क्लिक करेंगे तो स्टूडेंट का नाम, father name, mother name, date of birth fill करेंगे तो रजिस्ट्रेशन नंबर अभी मिल जाएगा। हम अभी एक स्टूडेंट का फाइंड करके दिखाते हैं, फिर स्टूडेंट का एडमिट कार्ड भी डाउनलोड करके दिखाते हैं। एक स्टूडेंट स्टूडेंट का नाम दे दिए, father name, mother name, date of birth, और जो यहाँ पर रहेगा उसको यहाँ लिखना है। स्मॉल है तो स्मॉल लिखना है, कैपिटल यहाँ पर है तो कैपिटल लिखना है, इसको देख देख के लिख देना है, ठीक है। समझ में नहीं आएगा तो रिफ्रेश कीजिएगा, नया कोड आएगा। तो सर्च रजिस्ट्रेशन नंबर क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं स्टूडेंट का नाम आ गया, रजिस्ट्रेशन नंबर हमको दे दिया कि स्टूडेंट का ये रजिस्ट्रेशन नंबर है। अभी हमको तो रजिस्ट्रेशन नंबर मिल गया, तो क्या करेंगे, JNVST admit card download वाला में जाएंगे, डाउनलोड वाला में रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे और डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे। देख सकते हैं अभी यहाँ पर जो दोनों है इसको सॉल्व करना है। अब बारह प्लस चौंतीस जो है यहाँ पर यहाँ पर लिख देना है और साइन इन करना है। साइन इन करेंगे, डाउनलोड एडमिट कार्ड का ऑप्शन आ गया, डाउनलोड वाला में क्लिक करेंगे, स्टूडेंट का एडमिट कार्ड डाउनलोड हो गया। इसको आप इस प्रकार ओपन करेंगे, मोबाइल से भी कर रहे हैं तो मोबाइल में वो ओपन करेंगे, एडमिट कार्ड आ जाएगा। इस स्टूडेंट का देख सकते हैं एग्जाम बीस जनवरी चौबीस को है, तो स्टूडेंट साढ़े ग्यारह बजे से डेढ़ बजे तक एग्जाम है। तो इस प्रकार आप navodaya vidyalaya class 6 स्टूडेंट का एडमिट कार्ड नाम से भी डाउनलोड कर सकते हैं और रजिस्ट्रेशन नंबर से भी, बस ये दो लिंक की ज़रूरत है। तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन पर वेबसाइट का लिंक दे दिए या फिर हमारे व्हाट्सअप चैनल के साथ जुड़े रहिए जिस, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे दे दिए। तो वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चलिए फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।